सरकार की ओर से कंपनियों को दी गई टैक्स रियायत के बाद भी देश में कंपनियों की ओर से किए जाने वाले निवेश में कमी आई है। मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल सर्विसेज का अनुमान है कि वित्त वर्ष 2024 की पहली तिमाही में कॉर्पोरेट इंवेस्टमेंट में 6.2 परसेंट की गिरावट रहेगी। ये गिरावट कंपनियों की ओर से बेहतर नतीजे, टैक्स की कम देनदारी के बाद भी देखने को मिल रही है। सर, टैक्स की रियायतें 2019 में नवंबर, सितंबर, नवंबर में दी गई थी, क्यों दी गई थी, इनका उद्देश्य क्या था?
2019 का सबसे बड़ा फैसला था और भारत ने अपने यहाँ एक मुश्त corporate tax की दर में रिकॉर्ड कमी की थी और रिकॉर्ड कमी के साथ भारत 20 फीसदी के आसपास, 22 फीसदी के आसपास की कॉर्पोरेट दर, टैक्स की प्रतिस्पर्धात्मक दर में पहुंच गया था। वो कोविड से पहले का साल था और तब सबसे बड़ी सुर्खियां सरकार की तरफ से आई थी कि भारत दुनिया में कॉर्पोरेट्स के लिए निवेश की, के लिए टैक्स की, की दृष्टि से सबसे आकर्षक देश भी हो गया है और इससे करीब एक से डेढ़ लाख करोड़ रुपए के आसपास के, के टैक्स लॉस का एस्टिमेट उसी साल किया गया था जिस साल किया गया था। उद्देश्य था, सरकारें चाहती थी कि प्राइवेट कंपनियों का कैपेक्स बढ़े। 2019 से पहले तक ये स्पष्ट था कि भारत में निजी कंपनियां अपना पूंजी निवेश नहीं बढ़ा रही हैं, सीमित पूंजी निवेश था और उसे बढ़ोतरी के लिए तमाम कोशिशों के बाद, विदेशी निवेश खोलने के बाद बाद ये प्रयास किया गया था कि इस रियायत के जरिए शायद कंपनियों के हाथ में ज़्यादा पैसे बचेंगे, उनके खाते में ज़्यादा पैसे होंगे तो उस, उस बचत का इस्तेमाल वो बाजार में निवेश बढ़ाने के लिए करेंगे और उससे रोजगारों में बढ़ोतरी होगी। हालांकि छः ही महीने के भीतर ये दिखाई दिया आंकड़ों में कि कंपनियों की बैलेंस शीट में तो फायदा हुआ क्योंकि टैक्स में कटौती हुई, पर उसका निवेश होते हुए सामने नहीं आया। उसके बाद आ गया कोविड। कोविड के बाद और भी ज़्यादा ज़रूरत थी कि कंपनियों का निवेश बढ़े, जो बढ़ता नहीं दिखाई दिया। अगर आप याद करें कि पिछले पाँच छः महीनों में तीन चार बार वित्त मंत्री को अलग-अलग मंचों से संकेतों के तौर पर कहना पड़ा है कि हमारी वो एनिमल स्पिरिट कहाँ गई, उद्योगों ने अपना पैसा निवेश करना क्यों बंद कर दिया, अब तो बहुत हाई टाइम है कि कैपेक्स बढ़ाया जाए। ये सब चीज़ें दरअसल उद्योगों को ये याद दिलाने के लिए कही जा रही थी कि आपको इतनी बड़ी रियायत दी गई है, उसके बाद भी आप निवेश करें, पर वो निवेश नहीं आया, ये रिपोर्ट बताती है।
क्या नुकसान कितना हुआ सर सरकार को ये रियायत देने के बाद टैक्स में?
अप्रैल से जुलाई तक का इस साल का आंकड़ा अगर आप देखें तो corporate tax का कलेक्शन करीब करीब दस दशमलव चार फीसदी गिर गया, जो, जो, जो इस कटौती की वजह माना जा रहा है। जो आ, आ, नुकसान अगर आप एग्जैक्टली देखें तो एक दशमलव सात छः लाख करोड़ रुपए का, एक दशमलव सात छः लाख ट्रिलियन डॉलर, ट्रिलियन रुपीज़ के आसपास का है। corporate tax में गिरा में गिरावट ये बताती है कि जो टैक्स में कटौती की है, जो रियायत दी गई थी कम, कंपनियों को, वो सीधे सरकार के corporate tax में कमी के तौर पर सामने आई, लेकिन उसका असर हमें निवेश में या रोजगार में या नौकरियों में के, के तौर पर नहीं दिखाई दिया। और ये स्थिति हमें पिछले साल भी दिखाई दी थी सरकार के कर संग्रह में, और पिछले साल का मामला तो और भी महत्वपूर्ण है शुभम कि पिछले दो साल में कंपनियों के के मुनाफों में रिकॉर्ड बढ़ोतरी हुई, क्योंकि कोविड के दौरान उनके खर्चे कम हुए थे, नौकरियों में छटनी हुई थी थी प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ को ठीक किया गया था, ब्याज दरों में कमी हुई थी, कोविड की इकॉनमी के दौरान, प्रमोशन के दौरान जो पैसा दिया गया था और आरबीआई ने ने ब्याज दरों में कटौती की थी, इस सबका फायदा कंपनियों की बैलेंस शीट को बेहतर करने में हुआ था। और आपको याद होगा, अगर आप रेगुलर Money9 इकोनॉमिक हम देख रहे हैं, हमने विस्तार से इस पर चर्चा की थी कि कोविड के दो साल में भारतीय कंपनियों के मुनाफे रिकॉर्ड स्तर पर बढ़े थे। उस बढ़ोतरी में एक बड़ा योगदान corporate tax में कटौती का भी था।
सर, आ, निवेश आया क्यों नहीं फिर? अगर ठीक है कटौती की गई, कंपनियों को पूरा मुनाफे भी हुए, पैसा भी कमाया, खर्चे भी कम किए, निवेश किया क्यों नहीं?
अब यहाँ ये गुत्थी है जिसका सवाल का जवाब सरकार दे सकती है, या हो सकता है अगर आर्थिक सर्वेक्षण में आर्थिक सलाहकार अगली बार बताना चाहें इस माम, इस मामले में जो तैयार हो रहा होगा कि बताएँ कि आखिर भारत में निवेश बढ़ाने के लिए टैक्स रियायत ज़्यादा जरूरी है या मांग ज़्यादा जरूरी है। क्योंकि अगर आप पिछले रिकॉर्ड के तौर पर देखें शुभम, तो जब भारत में corporate tax की दर पैंतीस फीसदी और तीस फीसदी से ऊपर थी तब भारत में रिकॉर्ड निवेश आया था। यानी corporate tax की दरें ऊंची होने के बाद भी कंपनियों ने निवेश किया था, क्योंकि तब बाजार में डिमांड बहुत अच्छी थी, मांग बहुत अच्छी थी, उपभोक्ता खपत बढ़ी थी। सरकार ने एक दूसरा तरीका बदला, उपभोक्ताओं को ज़्यादा रियायत देने के बजाय कंपनियों को ज़्यादा रियायत दी गई। और इसके बदले अगर आप पूरा आ, आ, पूरा स्ट्रक्चर समझ, समझने की कोशिश करें तो कंपनियों को जो टैक्स में जितनी रियायत दी गई उतनी ही बढ़ोतरी इनडायरेक्ट टैक्स में आम उपभोक्ताओं पर कर दी गई, चाहे वो जीएसटी माने या पेट्रोल डीजल की, की, की कमी माने। और इसलिए भारत में कंपनियों से मिलने वाले टैक्स और आम लोगों से मिलने वाले टैक्स का संतुलन भी बदल गया। भारत में अधिकांश टैक्स पहले कंपनियां देती थी, अब उसका एक बड़ा हिस्सा आम लोग अपनी खपत पर देने लगे, कंपनियों की कमाई पर लगने वाला टैक्स कम हो गया। इस, इस सूत्र के जरिए, इस फार्मूले के जरिए ये कोशिश की गई कि बाजार में नया निवेश आए, पर ऐसा नहीं हुआ। तो क्या इससे ये साबित होता है कि बाजार में मांग सबसे बड़ा ड्राइवर है? टैक्स रियायत नहीं भी दी जाए तब भी अगर बाजार में डिमांड होगी, अच्छी डिमांड होगी, तो शायद बेहतर निवेश आएगा या निवेश की संभावना बनती दिखाई देगी। कम से कम ये मुहिम corporate tax में इतनी बड़ी कमी की मुहिम तो इस तरफ इशारा कर रही कि अगर डिमांड नहीं है तो कंपनियों को आप कितनी भी रियायतें दे दीजिए, उनकी जेब से निवेश के लिए नई मशीनें, नई फैक्ट्री लगाने के लिए पैसा बाहर नहीं आएगा।
नई तरीके की स्टडी करने की ज़रूरत है। आपको लगता है कि टैक्स रियायतों से सीधे जॉब कितनी मिलती है, इस तरीके की कोई चीज़ें लेकर आई जाएं?
हाँ, अब जॉब का दूसरा पहलू है। भारत में अभी इस तरीके की कोई पैमाइश नहीं है कि कंपनियों को जितनी रियायतें दी जाती हैं उसके बदले कितने रोजगार सृजित होते हैं, कितना, कितनी, कितनी कितना एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होता है। ना सरकार किसी तरीके का एम्प्लॉयमेंट ऑडिट जैसी परिस्थिति करती है कंपनियों को टैक्स रियायतों के बदले, जबकि टैक्स रियायतें देते हुए कहा जाता है कि टैक्स रियायतें इसलिए दी जा रही हैं कि पूंजी आएगी और पूंजी से रोजगार बढ़ेंगे। तो अगर आप सीधे समझने की कोशिश करें तो सरकार को कम से कम तो जानने की कोशिश करनी चाहिए कि वो कंपनियों को टैक्स रियायत दे रही उसके बदले कितने रोजगार आ रहे हैं और उस टैक्स रियायत की भरपाई के लिए सरकार इनडायरेक्ट टैक्सेस बढ़ा रही है या बाकी आम आम करदाताओं पर जो टैक्स का बोझ बढ़ा रही उसके बदले कितना लाभ हो रहा है। ये पूरा हिसाब नए सिरे से शायद करने की ज़रूरत है। इस रिपोर्ट के हिसाब से भी हमें माना जा सकता है और पिछले दो तीन साल में अलग अलग जगह से इस बात के संकेत सरकार के आंकड़ों से भी मिले हैं कि कॉर्पोरेट कंपनियों को दी जाने वाली टैक्स रियायतों का सीधा टेंजिबल फायदा सही ढंग से एस्टीमेट नहीं हो पाता है।